मेरा नाम महेश मेता है काबा सरी भी लोग मतलब उसको चूमते है टच करते है बाद में जो हजर-ए-स्वध है तो हजर-ए-स्वध को भी लोग चूमते के आदम एलही सलाम को खुदा ने अल्ला ने ऊपर दिया था जन्नत से और वहां फिक्स किया है तो जये जये के नहीं है भाई साब महेश भाई माशाला जब से आरेफ कायम हुआ 1991 से उस वक्त से माशाला आरेफ में आ रहे और अगर कोई शक्स जब हमाई वीडियो लाइबरी शुरू हुई थी अगर कोई शक्स जिसने सबसे ज़्यादा कसेट देखा उन चन्द सालों में महेश भाई माशाला आप जो कह रहे थे कि हजर अस्वद को लोग चुमते बेशक मैं जानता हूं चुमते तो क्या ये सही है लोग को गलत फहमी है कि मुसल्मान हजर अस्वद की अबादत करता है कोई भी मुसल्मान हज्र-असवद की अबादत नहीं करता है लोग को ये गलत फहमी है कि लोग काबा की अबादत करते है क्योंकि हम मक्का जाते है उम्रा में, हज में, तवाफ करते है नमास पढ़ते हैं, उसके तरफ पढ़ते है तो ये क्यूं? इसकी वज़ा है कि काबा, हज्र-असवद हमारे लिए किबला है किबला मी डिरेक्शन अगर हमें आज नमास पढ़ना है तो कोई कहेंगा पूरप के तरफ देखे पढ़ो कोई कहेंगा पश्चिम, कोई कहेंगा नौथ कोई कहेंगा साउथ, कोई इस्ट, कोई वेस्ट किस तरफ देखे? तो यकसानियत के लिए हम सारे लोग काबा की तरफ मू करके नमास पढ़ते है तो अगर हम नौथ में रह रहे तो हम साउथ की तरफ देखके नमास पढ़ते South में तो North की तरफ, East में तो West में, West में तो East में और हम जानते हैं कि जब Muslim Cartographers ने पहली बार जब World Map ब्रॉक किया था तो South Pole उपर था North Pole नीचे और काबा बीच में था Western Cartographers आए और मैप को उल्टा किया North Pole टॉप, South Pole डाउन, North Pole उपर, South Pole डाउन बट अलब लिल्ला, अलब लिल्ला, फिर भी काबा बीच में हैं, Center तो काबा, हमारे लिए किबला है, Direction हम जब जाते हुम्रा के लिए हज के लिए, हम काबा के गोल हज एस्वत के गोल, काबा के गोल, हम तवाफ करते हैं हम तवाफ इसले नहें करते हैं, क्विए हम उसकी अभादत करते हैं, हम तवाफ इसले करते हैं क्विए आञा है। अल्ला का हिकाम है, हमाई रसुल का हिकाम है लेकिन मन्तिक से मैं सोचू, लॉजिक से सोचू तो ये सोच सकता हूँ कि हर सर्किल का एक सेंटर है, एक महावर है एक सेंटर क्योंकि हम मानते हैं कि अल्ला एक है, खुदा एक है इसलिए हम काबा के गोल तवाफ करते है ये दिखने के लिए कि अल्ला हुदा एक है जैसे आपने फरमाया कि मुस्मान चुमते है बिलकुल सभी फरमाते है मैं तो मेरे बेटे को भी चुमता हूँ कल आप कहेंगे कि बेटे की अबादत करता हूँ उसका जवाब दूँगा मैं एक हदीथ है सभी बुखारी की वाइम नमबर टू हदरत अमर रदेलाव अन जो सेकेंड खलीफा थे इसलाम के वो ये हजर अस्वत को देख के कहते है कि ये काला पत्थर ना ही मेले कुछ अच्छा कर सकता है ना मेले कुछ बुरा काम कर सकता है क्योंकि मेरे आखिर रसुल मुम्मस ने से चुमा इसले में चुम रहा हूँ इटके नीदे बेनेफिट मी इटके नीदे काजमी हाम ना मुझे कोई रुकसान पहुचा सकता है ना मुझे कोई फाइदा पहुचा सकता है क्योंके मुम्मत ﷺ ने चूमा इसले में चूम रहा हूँ ये अलफाज दूसरे खलिफा हद्थ अमर अन्हू के काफी है बताने के लिए के हम मुसल्मान हजर अस्वत की अबादत नहीं करते और मुम्मत ﷺ के वक्त पे कई सहाबा काबा पे चड़के आजान देते थे अगर कोई मुसल्मान काबा या हजर अस्वत की अबादत करता है कोई भी बुद परस जो बुद की अबादत करता है उस पे कभी भी ये चड़ेगा तो ये कहना कि हम काबा या संगे अस्वद हाजे अस्वद की अबादत करते है कई सहाबा ने काबा पे चड़के आजान दी तो ये थाबत है कि हम ना काबा ना अजे अस्वद की अबादत करते है हम सिर्फ उसको किबला मानते है और क्योंकि अल्लागर उसमने चुमा इसलम चुमते है हम उसकी अबादत नहीं करते है Hope the answer is a question My name is Vijay Lakshmi and I'm working with the shipping company as a fleet personal executive and say about two months before I just felt like I should read Quran I should know more about Islam and so I just felt like I asked one of my friends who was there in the train whom I didn't know okay what's Quran so she told me okay fine this is what it is I read about it and I really loved reading it and then once upon like I read all about Muhammad Sallallahu A.S. and the Sunnah things and all the ways of life and everything and I found it to be so beautiful like it taught me how to live you know which the life I never led before it was like so beautiful and I couldn't explain I can't explain now too like how I feel coming into Islam and knowing about Allah and like I have today I have surrendered myself to the laws of Islam and Muhammad but I can't but the problem is that I can't tell my parents nor my relatives nor my brother like what is Allah I want to tell them ki what is Allah like you just ask one thing like today I asked just I wanted to hear I wanted to be over here and listen to your bayan and I just thought oh I could be there with you and to listen to your bayan and see today evening all alone I am over here to listen to you the faith you know the confidence the faith in whatever asks like no I want this and I do get that but that faith that love that affection I have not never seen in all these years in my life but now I feel that it's like I can't explain in which world I have come to into now but the same way I want to explain my parents ki what Islam is but they are not ready to accept ki what it is how am I supposed to make them explain who is Allah what is Allah sister asked a very good question Benne sawal kia hai ke wo chaati thi will I understand Urdu is it fine can you understand Urdu Hindi or do you want me to reply in English no no I can understand Hindi and Urdu as well that's fine but you are like me my English is more powerful than my Urdu Hindi I have surrendered to the will of Allah and the teaching of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam I have ridden that I have heard that I have said that who I have heard that do who are and Allah those o受 cracking and the tasty who has lied that Oud piace who said the that myrhe дух is so but this thing that I have done if my heir did I will give it I will love you I will give the said कैसे कहूं? वालदा से कैसे कहूं? भाई से कैसे कहूं? और वो ये बात को नहीं मानेंगे. किस तरीके से में उन्हें अल्ला सुभाना उताला के बारे में कहूं? बेन, आज तो मेरी तक्रीर थी महम्मद का जिकर मुक्तलिब मजभी किताबों में. तो जो आज आपने यहां सुना, वो आज आके कहो, अपनी वालदा से, अपने भाई से, कि मैंने तक्रीर सुनी, था एक शख्स जो अपने आपको जाकिर कहता है, वो कहता है, कि मुहम्मद स्लल्लाएव स्लल्म, हिंदो मजभी किताब के हिसाब से, वो आ जो कुछ में इस तक्रीर में बयान किया, जो भी आप याद रख सके, वो आप अपने वालदें और अपने भाई से फरमाएं जहां तक कि अल्ला का तालुख है कि अल्ला के बारे में किस तरीके से में मेरे वालदे इनको कहूं अगले सनीचर जैसे मैंने कहा बाइस तारिक को मेरी तक्रीर है खुदा का तसवर मुक्तलिब मजभ में concept of God in various world religions और इसमें इन्शालला जिस तरीके से आज मैंने थाबिट किया मुहम्मद सलल्ला आखरी पेगंबर है मुक्तलिब मजभी किताबों से उस दिन एक हफ़ते बाद इन्शालला मैं ये थाबिट करूँगा कि हर मजभ में जरूरी है कि एकी इश्वर है एकी खुदा है एकी अल्ला है और इस इश्वर की कोई प्रतिमा नहीं है ना कोई बुद है और सिर्फ हमें इस की अबादत करना चाहिए तो ये दोनों तकरीक सुनने के बाद जो दोनो में पिलर्ज है में रुकुन है इसलाम के में रुकुन है जो कलमा भी है कि मानो के एक खुदा है और उसके इलावा किसी की अबादत नहीं करना चाहिए और मुम्मत सल्लाव सल्लम उसके आखरी पैगंबर और बंदे है ये जरूरी है मानने के लिए कोई इनसान को मुस्लिम बनने के लिए मेरा ये कहना है कि जब भी आप अपने घर वालों से बात करते है तो ये अ ख्सानित की बात करो इक्तिलाफी बात मत करो किसमें ये गलत लिकाई ये मदभी किताब में हिंदू में घलत ये मत कीजिए आऊ हम wszyscy पीजुए आवे जब आप इसलाम कबूल किये और इसलाम पे अमल करना शुरू किये आपको ये एसाद दिलाना होगा अपने घरवालों को कि आप एक और भैतरीन इनसान है आप जो पहले थे वो दूसरे इनसान है और आज जो वो और दूसरे इनसान है आपको अपनी वालदा से और मौबत करना चाहिए मौमत S.A. फर्माते कि वालदा के पैर के नीचे जन्द है मुस्त अइमत konsflower हडित है तो आपको ये एष़ाद दिलाना होगा कि आप अपनी वालदा से और मौबत करते है आप आपके वालद से और मौबत करते जो आप उनकी बात पहले नहीं मानते थे आज मानना शुरू करो सिर्फ वो चीजे जो कुरान और हदीथ के खिलाफ है अल्ला के अहकामात और मुम्मत स्वालों के पेगामात के खिलाफ है वो चीज छोड़के सब बाते मानो तो उन्हें एसास होगा कि आप उनसे और महबत करते और आस्ते आस्ते प्यार से जो यक्सानियत है उनको बयान करो वक्त हो सकता है आपको कुछ दिन लगे कुछ हफ़ते लगे कुछ साल लगे आपका एकामे खिकर करना जैसा मेरा एकामे खिकर करना हिदाय देता अल्ला सुभानाओ ताला हिदाय तो अल्ला देता हम सिर्फ दिकर करते इसी तरीके से आप दावत दीजे आपके घरवालों को और बाद में अल्ला पे छोड़िए छोड़िए